ब्रेक के बाद कारिक्रम आरोग्या मंत्र में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और हमारे साथ स्टूडियो में है जाने-माने आयरुवेदाचारी है प्रताप चौहान जी डॉक्टर साथ जैसे कि आज हम एक्जिमा पर बात कर रहे हैं तो इसके लक्षन भी हमने जान लिए क्या इसका उपचार है स्किन के कोई भी रोग हो किसी भी प्रकार का तुचा का रोग हो आपको आप आख बंद करके आयरुवेद की शरण में आईए कुछ ऐसे रोग हैं जो आयरुवेद में बिल्कुल पक्के ठीक होते हैं तो एक्जेमा का भी इसमें बहुत अच् पानी की बाटल से पानी पी रही थी तो आप क्या पी रहे थे जो इतना जादा आज मतलब आपके पास वक्त नहीं होता है फिर भी इतने जादा आप एनर्जेटिक होते हैं लोगों की प्रप्लम्स को दूर करने के लिए आप 24 गंटे तत पर रहते हैं क्या खाना पीना पी अगर गर्म है तो ओसको ठंडा करके भर लो अगर सरदी है तो गरम-गरम उसको थर्मस में भरलो तो आपको चाय की जरुत पढ़ेगी दिन बर ना आपको काफी की जरुत पढ़ेगी और उसमें कितना गून मेथी से बहुत सारी चीजे हैं अब आपने सुनो होगा मेथी द जोडों के दर्द को भी बचा आपका हो गया, धनिया और जीरा और सौंफ पाचन को ठीक रखते हैं, और पाचन आपका ठीक रहेगा, तो आपके सभी रोग ठीक रहेंगे, तो पानी तो ऐसी पीना है मैं, तो क्यो ना उसमें कुछ चीजें डाल करके हैं, मुबाल करके, वह मुझे लगता है कि बहुत जादा टेस्टी भी यह होता होगा, मैं इसको घर जाकर जरूर ट्राइ करने वाली हो, फिलहाल एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे बात करते हैं, आपका बहुत-बहुत स्वागत है, इस कारीप्रम में पूछी अपना सवाल, यह मुझ बहुत जादा जो गरिश्ट भोजन आप करते हैं, फैट वाली चीजें जादा खाते हैं, चिकनाही जदा खाते हैं तो लिवर पर उसका आसर आता हlaf. लिवर में स्वेलिंग अना दूसरा रोग हो सकता है, हैप पेटाइटिस में भी लिवर में स्वेलृंग आती है, या आ अंदर भी क्या प्रकार की रोग हो जाते हैं आजकल, कभी एपसेस बन जाता है, अंदर को फोड़ा बन जाता है, किसी प्रकार का infection वहाँ हो जाता है, तो उसके कारण भी वहाँ swelling आ सकती है, तो एक तो पूरा परेक्षन करके तब आपको बताना चाहिए हमें, अगर आपने क पूर्ट्स में क्या findings आई हैं, तो फिर उसके अनुसार चेकित्सा आपकी की जाएगी, लेकिन अभी आपको छोटा सा एक नुस्का बताता हूं, बहुत कारगर है, और आपको अच्छा फायदा भी मिलेगा उससे, जो घृत कुमारी होती है, गौर पाथा उसको हम बोलते ह अलोई वेरा के नाम से बहुत प्रसिद्ध हो गया है हो, हमारे हजारों सालों से वो पढ़ा हुआ है विचारा, वो प्रसिद्ध हो नहीं अभी, अभी वो अलोई वेरा के नाम से प्रसिद्ध हुआ है, हमारे घृत कुमारी, कुमारी आसा आपने सुना होगा, एक बनता है करेगा उसमें कुछ ऐसे तत्व भी हैं जो आपको portion भी देते हैं nutrition भी देते हैं आपके शरीर में और आपकी deficiency किसी प्रकार की हो इसको भी दूर करेगा तो यह आप शुरू कर दीजिए लेकिन जो आपने reports कोई कराई है कोई कराई है कोई जांच कराई है तो उसका पूरा एक विवरन हमें प्लीज जरूर भेज देजिए ताके हम पूरा अंदाजया लगा सकें कि लिवर में पैनल लेकर बैठ जाती हूं और इतनी सारी टेप्स होती है जो कि हमें पता ही नहीं है घर में इतना सारा कुछ होता जिसे हम वेस्ट समझते हैं वह वाकई में कितना ज़्यादा फायदे मंद होता है इस प्रोग्राइम के माथम से उनको पता लगता है तो यह जो जवाब ह है खेर मैं उनसे बात कर सकती हूं इसलिए मुझे पता लगा लेकिन बहुत से दर्शक मुझे पता है ऐसा ही सोचते हैं ऐसा ही समझते हैं इस कारिक्रम को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं अगर आपका कोई feedback है आपका कोई सवाल है तो आप इस show के बाद भी हमें call कर स सकते हैं email ID है info at the rate jiva.com website www.jiva.com तो आज की चर्चा थोड़ी सी अधूरी रही है हम उपचार पर बात नहीं कर पाई एक्जिमा के लेकिन आने वाले एपिसोड में जरूर हम इस पर अपनी चर्चा कंटीन्यू करेंगे फिलहाल आज आपने अपना कीमती वक्त दिया बहुत बहुत शक्रिया तो हमारी आज की पेशकर्ष में बस इतना ही चलते चलते बस आप से एक ही वादा लेना चाहूंगे कि अब आप अपने शरीर को बिल्कुल भी नजर अंदाज नहीं करेंगे क्योंकि यही शरीर है जो आपको हर खोशी का एहसास दिलाएगा इसलिए उठि अपने शरीर की आवाज को पहचानिये कोई बिमारी है कोई परेशानी है तो आप उसका ट्रीटमेंट अभी से करना शुरू कर दीजिए फिलाल हमें दीजिए इजासत नमस्कार